अब मैं इसको ऑन करता हूँ और देखते हैं यहाँ पर कितना आउटपुट यह करता है। तो आज की वीडियो में हम मॉस्किटो बैट को रिपेयर करना सीखेंगे। यहाँ पर ये जो मॉस्किटो बैट है इसमें ये प्रॉपरली चार्ज भी हो रहा है, चार्ज को स्टोर भी कर रहा है और ऑन भी हो रहा है, लेकिन इस जगह पे यहाँ पर करंट पास नहीं हो रहा है। जैसे कि यहाँ पर ऑन है, आपको चला के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए कोई भी यहाँ पर करंट पास नहीं हो रहा है, जिसकी वजह से मक्खी मच्छर इत्यादि जो आप मार रहे हैं वो काम नहीं हो पा रहा। तो यहाँ पर इसमें किस सेक्शन में प्रॉब्लम होता है या फिर कोई वायरिंग का प्रॉब्लम तो नहीं है, ये सब खोलने के बाद ही पता चलेगा। फिलहाल यहाँ पर जितने भी स्क्रू हैं इनको खोल के मैं आपको दिखाता हूँ। तब तक आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना और साथ ही आप वीडियो को शेयर कर लेना ताकि और लोगों को भी इससे सीखने के लिए मिल सके। और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि यहाँ पर आपके लिए हमेशा अच्छी से अच्छी वीडियो मैं लाता रहता हूँ, जिससे कि आप बहुत सारा नॉलेज गेन कर सकते हैं। तो फाइनली ये खुल चुका है, तो इसको रखते हैं अभी साइड पे और यहाँ पर हम इसके सर्किट को बाहर निकालेंगे। काफ़ी डर मुझे भी लगता है क्योंकि यहाँ पर इसे आज तक मैंने रिपेयर नहीं किया। वैसे सस्ता आता है, मैं यूज़ करता हूँ और जब ख़राब हो जाता तो फेंक देता था, लेकिन आप लोगों की कमेंट्स आती सर इसको रिपेयर करना बताओ, तो इसको भी रिपेयर करने का आज मैं वीडियो लेके आया हूँ, बस आप ही लोगों की डिमांड पे, इसलिए वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना। अब यहाँ पर सबसे पहले इसे खोलना पड़ेगा। तो यहाँ पर इस जगह पर स्क्रू लगा हुआ है, इसे हमने खोलना है। तो यहाँ पर जो बैटरी इसमें इस्तेमाल हुई है ये तो मात्र कितने, ये तो चार वोल्ट की बैटरी है। पहले हम बैटरी की वोल्टेज को चेक कर लेंगे, ठीक है। एक मिनट, इस जगह पे इस ये वायर भी निकली हुई है, देख सकते हैं आप, ये वायर भी इसकी निकली हुई है। तो इसको हम कनेक्ट तो करेंगे ही, मेरे को लग रहा है कि वायर की वजह से यहाँ पे प्रॉब्लम है। और बैटरी का साथ में स्टोरेज भी हम चेक करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर इसमें किस किस जगह पे फॉल्ट आ सकता है उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि यहाँ पर ज़रूरी नहीं कि आप लोगों के पास जो रिपेयर के लिए आओ उसमें वायर ही टूटा हो। अब इसमें भी कंफर्म नहीं कि वायर टूटने से ये दिक्कत, वैसे तो भाई सब कुछ ठीक है, तो यहाँ पर करंट नहीं आ रहा है तो वायर टूटने की वजह से भी समस्या आ सकती है, लेकिन आप वीडियो को ज़रूर देख लें क्योंकि इसमें अदर फॉल्ट के बारे में भी यहाँ पर डिस्कस करूँगा। अब यहाँ पर हम डीसी वोल्टेज चेक करेंगे, यानी कि बैटरी का वोल्टेज चेक करेंगे कि बैटरी अभी कितना हमारी चार्ज है, ठीक है। नेगेटिव को नेगेटिव एंड पॉजिटिव को पॉजिटिव हम लगा लेते हैं। एक मिनट, बैटरी यहाँ पर हाँ बढ़िया प्रॉपरली यहाँ पर साढ़े चार वोल्ट दिखा रहा है, इसका मतलब सब कुछ यहाँ पर बैटरी तो ओके है। और साथ में यहाँ पर आ, इसमें किन किन कंपोनेंट्स का इस्तेमाल हुआ है इसके लिए, यानी कि यहाँ पर आपको अगर गलती से आपका हाथ भी टच हो जाता है तो उसमें भी आपको करंट लग जाता है। तो इसे किस कारण से होता है, यानी कि चार वोल्ट की बैटरी इतना ज़्यादा पावर कैसे आउटपुट करती है, या इतना ज़्यादा वोल्टेज या फिर करंट कैसे आउटपुट करती है, देखिए इसको हम समझेंगे। और दोस्तों गलती से भी यहाँ पर इस जगह पे मेरा हाथ लगा तो इस जगह पर करंट लग रहा और यहाँ पर ये ऑन हुआ था, ठीक है। इसको हम कर लेते हैं ऑफ। अब यहाँ पर एक बार मैं टच करके देखता हूँ तो अभी भी देखिए यहाँ पर ही ये बचा खुचा करंट अभी भी यहाँ पर आ रहा है। अभी आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर कितना ज़्यादा इसमें करंट होता है, ठीक है। अभी आपको मैं बहुत ज़्यादा करीब ला के दिखाता हूँ, इसमें बहुत ज़्यादा करंट होता है। मतलब इतना नहीं कि आदमी की मौत हो जाए, मतलब बहुत ज़्यादा का मतलब है कि आपको करंट लग सकता है। यहाँ पर देख सकते हैं, एक मिनट आपको ये बटन प्रेस करके दिखाता हूँ। इस बटन को मैंने प्रेस कर लिया, आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप आप इसका साउंड भी सुन सकते हैं कितना ज़्यादा इसमें करंट होता है। देखिए ये देख सकते हैं आप। अभी मैंने जूम कर लिया इस जगह पे, अब आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो कितना तगड़ा यहाँ पर स्पार्क आ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर सिर्फ तार टूटने की वजह से ही यहाँ पर हमारा प्रॉब्लम आया था। फिलहाल इसको तो मैं ज्वाइंट कर लूँगा, साथ ही आपको ये भी बताऊँगा कि इसमें क्या-क्या इसमें कंपोनेंट्स लगे रहते हैं। अगर आपके पास रिपेयर के लिए आता है तो उसमें आपको थोड़ा बहुत जानकारी होनी चाहिए। तो यहाँ पर हमारा आयरन गर्म हो चुका है। अब यहाँ पर इसको ऑफ कर लिया है, वरना मुझे भी करंट लग जाएगा इधर पे। तो यहाँ पर देखिए इसके वायर को हमने ज्वाइंट कर लिया है। अब इसके अदर फॉल्ट्स को हम समझेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर इसको ऑफ करके ही हम काम करेंगे, वरना करंट लग सकता है तगड़ा वाला। अब देखिए यहाँ पर देखिए सबसे पहले यहाँ से चार्ज होता है, यानी कि इधर पे इसका चार्जिंग का ये लगा हुआ है। यहाँ से आपका एसी 220 वोल्ट इसमें इनपुट होता है और यहाँ पर 220 वोल्ट जो इनपुट होता है इन कंपोनेंट्स के द्वारा इनको ड्रॉप किया जाता है। और उसको ड्रॉप करने के बाद यहाँ पर ये जो कैपेसिटर है इसका सीरीज में लगा रहता है। इसका जो नंबर है ये है आपका सी बी बी दो सौ ग्यारह इसमें लिखा हुआ है। तो इन कंपोनेंट्स की मदद से यहाँ पर इस बैटरी को चार्ज किया जाता है, यानी कि वोल्टेज को ड्रॉप करके इस बैटरी को चार्जिंग के लिए यूज में लाया जाता है। एक चीज़ और बता दूँ आपको, काफ़ी सारे लोग बोलते हैं सर ये बैटरी ख़राब हो जाती है तो क्या इसकी जगह पे हम लिथियम आयन बैटरी का यूज़ कर सकते हैं, यानी कि ये जो बैटरी आती है इसका यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों इस बैटरी का आप यूज बिल्कुल भी मत करना, वरना ये फट सकती है। इस बैटरी और इस बैटरी में बहुत ज़्यादा डिफरेंस रहता है। ये आपकी लेड एसिड की है, ये लिथियम आयन की है, इसलिए दोनों बैटरी को चार्ज करने के लिए अलग-अलग सर्किट की ज़रूरत पड़ती है। आप टी पी चालीस छप्पन से इसको भी चार्ज करेंगे तो ये नहीं होगा, इसलिए हमेशा यही आप ध्यान रखना कि इस बैटरी की जगह पे उस बैटरी को यूज मत करना। अब यहाँ पर ये बैटरी को चार्ज करने के लिए यहाँ से वोल्टेज मिलती है। अगर मान लिया जाए आपका बैटरी चार्ज नहीं हो पा रहा प्रॉपरली तो इसके दो कारण हो सकते हैं। एक, आपका बैटरी ख़राब होगा, दूसरा आपका किसी एक कंपोनेंट में खराबी आने की वजह से ये सर्किट डेड होगा। तो यहाँ पर जो रेजिस्टेंस दिख रही है इनको आपने चेक करना है, आपने डायोड को चेक करना है, रेजिस्टेंस डायोड को चेक करना आप, आपने आ, सीखा ही होगा। चलिए आपको बता देता हूँ, अगर नहीं आता है तो आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू मैं यहाँ पर समझा देता हूँ। यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर इसको हम रखते हैं रेजिस्टेंस के मोड पे। रेजिस्टेंस में यहाँ से स्टार्ट है, रेजिस्टेंस का मोड यहाँ तक, ठीक है, 200 से 200 ओम से 200 मिली ओम तक, यहाँ तक रेजिस्टेंस का मोड है। ज़रूरी नहीं कि आपके पास यही आपके पास मल्टीमीटर हो, ये भी हो सकता है। इसमें रेजिस्टेंस का मोड ये है, ठीक है, यहाँ पर ये, यहाँ से ये वाला सेक्शन, तो यहाँ से यहाँ तक आप रेजिस्टेंस को चेक कर सकते हैं। तो चलिए फिर रेजिस्टेंस को चेक करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर इस तरीके से आप कनेक्ट करेंगे तो रेजिस्टेंस की जितनी भी वैल्यू रहेगी वहाँ पर दिखा देगा। अगर नहीं आती रेजिस्टेंस की वैल्यू, समझ लो आपका रेजिस्टेंस ख़राब हो चुका है, इंटरनली ख़राब हो चुका है। वैसे रेजिस्टेंस जलने के बाद, ख़राब होने के बाद आ, आ, आपको बाहर से भी दिख जाता है, लेकिन कभी कभी इंटरनली भी ख़राब हो जाते हैं। जैसे मीटर को ट्वेंटी एम पे रख लिया है, अब इसको चेक करेंगे तो यहाँ पर ये, तो यहाँ पर कितने एक मेगा ओम के आसपास की यहाँ पर ये रेजिस्टेंस है, ठीक है, एक मेगा ओम की ये रेजिस्टेंस है। अब दूसरी रेजिस्टेंस को हम चेक करते हैं, ये लगभग हंड्रेड के की लग रही है। एक मिनट, ये एक मिनट, इसको थोड़ा हम और डाउन करते हैं। ये कितने की है? ये आपका 600 और डाउन करते हैं इसको, टू हंड्रेड के पे सेट करते हैं तो ये आपका है, ये आपका 500 600 किलो ओम्स के लगभग की यहाँ पर लग रही है, ठीक है। अब यहाँ पर रेजिस्टेंस को चेक कर लिया। अगर आपका सेट ऑन नहीं हो रहा, मतलब सॉरी, अगर आपका ये सिस्टम ऑन नहीं हो रहा तो आपका ये ऑन ऑफ का जो स्विच है ये भी ख़राब हो सकता है, इसे भी आप चेक कर लें। यहाँ पर ऑन ऑफ स्विच को अगर आप कार्बन वगैरह इसमें आ गया हो तो क्लीनर को आप हल्का सा ऑन ऑफ स्विच में डाल के इस तरीके से हिला के इसको थोड़ा सा इसका कार्बन हटा सकते हैं। एंड नेक्स्ट है ये डायोड है, ज़्यादा इसमें कुछ नहीं है, ये डायोड है। डायोड को आप चेक कर लें, डायोड एक तरफ से वैल्यू देगा, एक तरफ से कोई भी वैल्यू नहीं देगा। जैसे कि यहाँ पर इस तरफ से वैल्यू दे, सॉरी, ये डायोड मोड आपका यहाँ पर है, बजर मोड में डायोड को चेक करना है, ठीक है। तो यहाँ पर एक तरफ से आपका डायोड वैल्यू देगा, एक तरफ से नहीं देगा। यहाँ से वैल्यू दे रहा है तो इस तरफ से डायोड को वैल्यू नहीं देना चाहिए, तब डायोड सही माना जाता है, ठीक है। ये डायोड आपने चेक कर लिया। बाकी ये जो कैपेसिटर है इसमें कोई भी वैल्यू नहीं आनी चाहिए, अगर आती है तो समझ लीजिए इन कैपेसिटर में शॉर्टिंग है, कैपेसिटर में शॉर्टिंग नहीं आनी चाहिए, ठीक है। इस तरीके से शॉर्टिंग नहीं आनी चाहिए। ये कैपेसिटर चेक हो गया। बाकी यहाँ पर ये जो रेजिस्टेंस है बस बिल्कुल उसी मेथड से आपने चेक करने हैं। और यहाँ पर एक आ, क्या है, ट्रांजिस्टर है या फिर मोस्फेट में पहले इसको चेक कर लेता हूँ। तो यहाँ पर डी आठ सौ बयासी, इस ट्रांजिस्टर का नंबर है डी आठ सौ बयासी। तो इस ट्रांजिस्टर को भी ऐसे ही चेक करना है आपने। बजर की रेंज पे ट्रांजिस्टर के तीनों लेग को आपने चेक करना है, किसी पर भी आपस में शॉर्टिंग नहीं आनी चाहिए, यानी कि जो आपके ट्रांजिस्टर के तीन लेग हैं उनमें आपस में शॉर्टिंग नहीं आनी चाहिए। सॉरी, यहाँ पर ये टच हो गया तब यहाँ पर बीप कर रहा है, तो वैसे करके ऐसे शॉर्टिंग नहीं आनी चाहिए। अगर किसी भी आपस में दो लेग में शॉर्टिंग आ रही है तो समझ लीजिए आपका ट्रांजिस्टर ख़राब है। ऐसी कंडीशन में आपने ट्रांजिस्टर का नंबर चेंज करना है। ट्रांजिस्टर का नंबर आपको बता दिया डी आठ सौ बयासी, डी एट एट टू, आप नोट कर लें। बाकी ये यहाँ पर एक ये क्या है, ये Transformer है। तो यहाँ पर ये हाई फ्रिक्वेंसी Transformer है, ये स्टेप अप के लिए यूज किया गया है यहाँ पर। तो जैसा कि आपको यहाँ पर चार वोल्ट से आपको यहाँ पर ज़्यादा वोल्ट मिल रही है तो समझ लो यहाँ पर ये जो Transformer यूज किया है ये हाई वोल्टेज के लिए यूज किया गया है। तो यहाँ पर स्टेप अप जो Transformer है इसका काम है लो वोल्टेज को हाई वोल्टेज में चेंज करना। बाकी ये जो कंपोनेंट्स हैं इसकी हेल्प करते हैं इसको फिल्ट्रेशन करने में या हाई फ्रीक्वेंसी में बदलने में। देखिए इतना तो इस सर्किट के बारे में मुझे जानकारी नहीं है, फिर भी आपको कंपोनेंट्स चेक करना और साथ में इसको रिपेयर करने का थोड़ा आइडिया मैं दे सकता हूँ। आप कभी भी किसी भी सर्किट का शॉर्टिंग आसानी से निकाल सकते हैं। अगर आपको एक्यूरेट कंपोनेंट चेक करना आता है तो आप किसी भी सर्किट को आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। किसी भी सर्किट को रिपेयर करना कोई मुश्किल काम नहीं होता। कंपोनेंट से ही मिलकर सर्किट बनता है। अगर आपको कंपोनेंट की एक्यूरेट जानकारी है तो आप किसी भी सर्किट को आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ सा, सारे के सारे कंपोनेंट्स को आपको बता दिया ऐसे चेक करना है। बाकी ये जो Transformer है, Transformer को भी आप इजीली ऐसे बजर की रेंज पे सेट करके चेक कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए इसकी वाइंडिंग ये और ये, हाँ ये और ये, एक मिनट, इसमें कौन सी कितनी वाइंडिंग इसमें यूज़ करी है, तीन। तो इनको चेक करते हैं। तो यहाँ पर ये दोनों वाइंडिंग यहाँ से घूम के इसमें आ रही है और यहाँ पर इसका किसी से कनेक्शन नहीं लग रहा है। इन दोनों यहाँ पर इनपुट करी गई हैं। आउटपुट के लिए Transformer सेकेंडरी में देखते हैं। हाँ, ये सेकेंडरी में ये वाली वाइंडिंग है, क्योंकि यहाँ पर देखिए जो जो आपका ज़्यादा रेजिस्टेंस जिस तरफ दिखाता है समझ लो वहाँ से आपका इसमें आउटपुट होना है स्टेप अप में, ठीक है। स्टेप अप जो Transformer होते हैं उसके आउटपुट में आपको ज़्यादा रेजिस्टेंस दिखाता है, ठीक है। यहाँ पर ज़्यादा रेजिस्टेंस दिखा रहा है तो यहाँ पर ये स्टेप अप Transformer. अगर हम इसको इसी को Step down के रूप में यूज़ करना चाहते हैं तो इसको सर्किट में उल्टा लगा देते हैं। ऐसा नहीं कि आपने इस सर्किट में उल्टा लगा दिया तो ये Step down करने नहीं दोस्तों। यहाँ पर सर्किट को उसी हिसाब से डिजाइन किया जाता है, उसी हिसाब से कंपोनेंट लगाए जाते हैं। इसलिए आप ये एक्सपेरिमेंट ना करें कि हम इसको घुमा दें तो Step down करने लग जाएगा। नहीं दोस्तों, ऐसा एक्सपेरिमेंट आपने बिल्कुल नहीं करना है। काफ़ी सारे लोग जानते नहीं हैं तो एक्सपेरिमेंट करने लग जाते हैं, ऐसा गलती से भी मत करना। तो यहाँ पर आपको सिर्फ बता रहा हूँ, वैसे मैंने Transformer से रिलेटेड एक वीडियो बनाया है जिसमें इस जो हमारे 12 वोल्ट जो आउटपुट करते हैं उन उस उस Transformer पर एक्सपेरिमेंट करके स्टेप अप उसको बनाया है। उसका वीडियो एक बार ज़रूर देख लेना, आपको देखनी चाहिए ताकि आप लोग उससे सीख सकें। तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा, आप ज़रूर देख लेना। तो यहाँ पर देखिए ज़्यादा यहाँ पर रेजिस्टेंस हो कर है तो इसका मतलब ये यहाँ पर स्टेप अप Transformer ही है, ठीक है। इस आ, कम वोल्टेज से हाई वोल्टेज में इसको ये आ, आपको बना कर दे रहा है। बाकी यहाँ पर अदर जो कंपोनेंट्स हैं ये दोनों आपके कैपेसिटर यहाँ पर लगाए गए हैं, इन पे कोई शॉर्टिंग नहीं आनी चाहिए, डायोड पे कोई शॉर्टिंग नहीं आनी चाहिए, बाकी इस पे भी कोई शॉर्टिंग नहीं आनी चाहिए, ये भी एक कैपेसिटर ही है। तो यहाँ पर देखिए इसमें भी कोई शॉर्टिंग नहीं आ रही। वैसे ये सर्किट बिल्कुल ओके है, लेकिन आपको सिखाने के लिए इतना मैं वीडियो को बना रहा हूँ। और यहाँ पर एक इसको ऑन करने पर एक अलग से हमिंग की आवाज़ आ रही है, आपको सुनाता हूँ। मतलब कितना ज़्यादा इसमें से फ्रिक्वेंसी आउटपुट हो रहा है आपको देखना चाहिए, ठीक है। इसको ऑन कर लिया है, आप सुनिए आप।
तो यहाँ पर कितना ज़्यादा यहाँ पर करंट पास हो रहा है आप सुन सकते हैं। वैसे आ, मैं एक स्क्रू ड्राइवर को यहाँ पर टच करके दिखाता हूँ आपको। इसको ऑन कर लिया है, अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप देख सकते हैं कितना यहाँ पर स्पार्क यह कर रहा है। तो ये इस हिसाब से यहाँ पर इतना हाई वोल्टेज आउटपुट करता है। क्यों ना एक बार यहाँ पर वोल्टेज को चेक किया जाए कि ये कितना आउटपुट करता है। ठीक है, इसको हम एसी वोल्टेज में चेक करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने इसको कनेक्ट कर लिया है मल्टीमीटर को। अब यहाँ पर वैसे प्लस माइनस लिखा है, इसका मतलब ये डीसी आउटपुट करता है। हज़ार वोल्ट की रेंज पे मैंने इसको रख लिया है। अब मैं इसको ऑन करता हूँ और देखते हैं यहाँ पर कितना आउटपुट यह करता है। तो यहाँ पर ओ थ्री लगभग 700-800 वोल्ट डीसी आउटपुट कर रहा है। इसका मतलब कि भाई इसमें जान तो नहीं जाएगी, ये सिर्फ वोल्टेज आउटपुट कर रहा है, इसमें एम्पियर नहीं होगा। अगर एम्पियर होता तो इस किसी इंसान की जान जा सकती थी, क्योंकि आपको एक चीज़ पता होनी चाहिए, ज़्यादा एम्पियर इंसान की जान लेता है, ज़्यादा वोल्टेज नहीं। इसलिए यहाँ पर वोल्टेज सिर्फ ज़्यादा दी गई है, एम्पियर बहुत कम है। इतना है कि यहाँ पर सिर्फ मच्छर मक्खी इत्यादि जो आप मारना चाहें वो मर जाते हैं। और यहाँ पर वोल्टेज आप एक्यूरेट देख सकते हो, बढ़ते जा रहा है वोल्टेज, 800 वोल्ट के आसपास, 900 वोल्ट के आसपास, देखिए 1000 वोल्ट भी पहुँच रहा था। देखिए कितना यहाँ पर हाई फ्रिक्वेंसी आउटपुट कर रहा है। तो दोस्तों आपने अब देख लिया होगा कि ये कितना आउटपुट करता है। चलिए मैं इसको शॉर्ट कर लेता हूँ, वरना यहाँ पर मुझे भी करंट लग सकता है। तो चलिए अब ये बिल्कुल यहाँ पर बंद हो चुका है। अब मैं इजीली यहाँ पर इसको डिस्कनेक्ट कर सकता हूँ। तो आपने देख लिया कि यह कितना वोल्टेज आउटपुट करता है। क्या आपने ऐसी वीडियो कभी देखी कि आपको आउटपुट यहाँ पर किसी ने चेक करवा के दिखाया हो? अगर नहीं देखी तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।